दोस्तों, अगर आप भी Airtel के ऐसे कस्टमर है जिसके पास Airtel का सिम कार्ड तो है, लेकिन आप उस पर कभी कभार या तो रिचार्ज करवाते हो या फिर ना भी करवाते होंगे, तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि Airtel के सिम कार्ड में अगर आप रेगुलरली रिचार्ज नहीं करवाते हैं तो कितने दिनों के बाद आपका सिम कार्ड जो है वो परमानेंटली बंद हो जाता है और दूसरे को अलॉट हो जाता है। तो चलिए प्रूफ के साथ देखते हैं कि Airtel के सिम कार्ड को कितने दिन तक रिचार्ज ना कराने पर सिम जो है परमानेंटली बंद हो जाता है या फिर हो सकता है। तो चलिए देख लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर हम trai के नियम को मानें तो trai के नियम के अनुसार किसी भी सिम कार्ड में अगर आप तीन महीने तक रिचार्ज नहीं कराते हैं तो आपको अगला पंद्रह दिन और ग्रेस के रूप में दिया जाता है, जो कि ग्रेस टाइम होता है। मतलब तीन महीने तक अगर आपने रेगुलरली रिचार्ज नहीं करवाया है तो पंद्रह दिन और दिया जाएगा टेलीकॉम ऑपरेटर्स की तरफ से। और अगर इन पंद्रह दिन के बाद भी आप रिचार्ज नहीं करवाते हैं तो फिर आपका सिम कार्ड जो है वो बंद हो जाएगा, नहीं बल्कि हो सकता है। मतलब ये कि ज़रूरी नहीं है कि आपका वो सिम कार्ड तीन चार महीने में बंद ही हो जाए, लेकिन हो सकता है। और ये जो नियम है वो सभी टेलीकॉम ऑपरेटर्स के लिए बराबर लागू होते हैं। तो चलिए प्रूफ के तौर पर देखते हैं कि Airtel के सिम कार्ड को कितने दिन तक रिचार्ज ना कराने पर आपका सिम कार्ड परमानेंटली बंद हो जाता है। तो यहाँ पर हम सीधा चलेंगे my Airtel में, यानी कि Airtel thanks app में, और यहाँ पर ही आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमने अपने Airtel thanks app में जो है लॉगिन कर लिया है और यहाँ पर हमारा सिम कार्ड यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसमें डाटा ना बचा हुआ है, ना कोई एक्सपायरी बचा हुआ है, बैलेंस एक रुपये अड़तालीस पैसा बचा हुआ है, जबकि यहाँ पर सिम कार्ड जो है इनएक्टिव शो हो रहा है। तो चलिए अभी हम आपको इसकी डिटेल्स की तरफ लिए चलते हैं। तो यहाँ पर हम अपने इनएक्टिव सिम कार्ड पे क्लिक किया तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि पिछला जो प्लान था हमारा वो उनतीस नवंबर 2021 को ही एक्सपायर हो गई, मतलब हमने अक्टूबर में पिछले साल रिचार्ज कराया होगा। और इस सिम कार्ड को हम कभी कभार जो है अपने फ़ोन में लगा लेते हैं या फिर ना भी लगाते हैं। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं कि उनतीस नवंबर को प्लान जो है एक्सपायर हो चुका है, लेकिन ये सिम कार्ड अभी भी चालू है। मतलब ये कि अभी सात आठ महीने हो चुके हैं लेकिन सिम कार्ड बंद नहीं हुआ है। तो इसका ये मतलब नहीं है दोस्तों कि आपका सिम कार्ड बंद नहीं होगा। अगर आप रिस्क लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। अगर उस सिम कार्ड से ज़्यादा सिम कार्ड वो ज़्यादा ज़रूरी वाला नहीं है तो फिर आप इस तरह के रिस्क ले सकते हो, जैसा कि मैंने लिया है और मैंने अभी तक रिचार्ज नहीं करवाया है और सिम कार्ड चालू है। ऐसे पता कैसे चलेगा? तो उसमें नेटवर्क अगर आ रही है तो इसका मतलब सिम कार्ड चालू है। अगर आप Airtel एप्लीकेशन में लॉगिन करेंगे तो उसकी ओटीपी भी आपको मिलेगी, इसका मतलब सिम कार्ड चालू है। या फिर आप वन टू वन पे कॉल कर लीजिए, वहाँ पर तो कॉल लगना ही है, इससे पता चलेगा कि आपका सिम कार्ड चालू है, मतलब परमानेंटली बंद नहीं हुआ है, बस आउटगोइंग इनकमिंग बंद हुई है। तो ये थे प्रूफ के साथ Airtel सिम कार्ड की जानकारी, जहाँ पर मैंने आपको बताया है कि वैसे तो नियम की माने तो तीन से चार महीने में सिम कार्ड बंद हो जाएगी, लेकिन दोस्तों इस बात पर आप ध्यान ज़रूर रखिएगा कि अगर आप इस टाइप के रिस्क लेते हो ना तो सिम कार्ड एक बार बंद हो गई तो दोबारा चालू नहीं किया जा सकता।
क्योंकि रिचार्ज ना होने की वजह से अगर कोई भी सिम कार्ड बंद होता है तो वो किसी और को अलॉट कर दिया जाता है और ऐसे में आप चाह कर भी उस सिम कार्ड को रिकवर नहीं कर पाएंगे। इसलिए मैं कहता हूं कि आप जो है कम से कम तीन महीने में एक बार 99 का प्लान जरूर रिचार्ज करिए अगर आपके पास airtel का सिम कार्ड है तो। बाकी कंपनियों के सिम कार्ड है तो उससे रिलेटेड वीडियोज़ भी आपको चैनल पर बहुत जल्द ही मिलने वाली है, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को हिट करना मत भूलिएगा। मिलते हैं हम किसी नई वीडियो में, दीजिए इजाज़त, थैंक यू।